नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सागर और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इसके अपने इस वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स के बारे में, जहां पे आग लगी हुई है। कहीं ना कहीं हम बात करें कल के दिन की, सोमवार के दिन बहुत ही शानदार तेजी देखने मिली पीएसयू बैंक स्टॉक्स में। सारे स्टॉक जो थे दो, पाँच, दस परसेंट से लेकर बीस परसेंट तक की तेजी दिखाते हुए नजर आ रहे थे। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें जो स्टॉक अच्छी तेजी के साथ कामकाज कर रहा था, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का स्टॉक यहाँ देखेंगे सात परसेंट के आसपास की तेजी, अड़तालीस रुपए के आसपास के लेवल देखने मिल रहे हैं। अपने बावन वीक लो से देखेंगे तो ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स होता हुआ दिख रहा है। सोलह पॉइंट नाइन का बावन वीक लो है और ऑलमोस्ट अड़तालीस के पार जाके स्टॉक बंद होता हुआ दिखाई दिया। इंट्राडे में इक्यावन पॉइंट चार रुपीज का जो है इसने बावन वीक नया हाई लगाया। वॉल्यूम भी आप देखेंगे लगभग उनतीस करोड़ शेयरों के आसपास के वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिले, तो बहुत ही शानदार तेजी होती हुई दिखाई दी। आखिरी के आधे घंटे में अगर आप देखेंगे थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग ऊपरी लेवल से जरूर आया, लेकिन दिन में ये स्टॉक लगभग दस परसेंट से ऊपर भी कामकाज करता हुआ आपको दिखाई दे रहा था। वैल्यूएशन वाइज अगर आप इस स्टॉक को देख रहे हैं तो आपको ग्यारह के पीई पे मिलता हुआ दिख रहा है। लगभग चौंतीस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, चार रुपए इसकी ई पी एस है और टू पॉइंट सेवन परसेंट का इसका डिविडेंड यील्ड है करंट प्राइस के हिसाब से अगर आप देख रहे हैं तो एक अच्छी बैट हो सकती है कहीं ना कहीं टू पॉइंट थ्री थ्री के प्राइस टू बुक पे। तो अब फाइनली यहाँ पे इसकी प्राइस टू बुक रेशियो जो है थोड़ी हायर साइड पे होती दिख रही है। पीएसयू बैंक को हमेशा उतना ज्यादा प्राइस टू बुक रेशियो नहीं मिलता, तो कहीं ना कहीं अब यहाँ स्टॉक जो है एक अच्छी तेजी दिखाता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप यहाँ इसको चार्ट्स पे देखेंगे पिछले चार छह महीनों में इस स्टॉक ने अपने बॉटम जो कि लगभग बाईस रुपए के आसपास का था मार्च के लो पे, वहां से बढ़ के अड़तालीस रुपीज के आसपास और पचास रुपीज के आसपास का लेवल टच करता हुआ दिख रहा है। तो एक बहुत ही शानदार तेजी जो है वो इस स्टॉक में आपको पिछले साल डेढ़ साल के रेंज में बनती हुई दिख रही है। तो जिन भी लोगों ने यहाँ पर निवेश किया उनके पैसे लगभग मल्टीफोल्ड से भी ज्यादा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा रिटर्न ये स्टॉक ने बना के दिया है। तो अब देखना होगा कि क्या ये रैली कंटिन्यू होती है या फिर यहाँ से थोड़ी बहुत करेक्शन या प्रॉफिट बुकिंग देखने मिलती है। दूसरे स्टॉक की बात करें सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ये स्टॉक भी दोस्तों बहुत दिन बाद लाइमलाइट पे आता हुआ दिख रहा है। दस परसेंट के आसपास की तेजी थी इंट्राडे में, अगर आप देखिए इक्यावन पॉइंट सेवन फाइव पे बंद होता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पे भी लगभग बत्तीस करोड़ शेयरों के वॉल्यूम देखने मिले। छप्पन रुपीस का आज का नया हाई जो था बावन वीक और इंट्राडे हाई लगता हुआ दिखाई दिया। हालांकि यहाँ पे भी अगर हम बात कर रहे हैं ऊपरी लेवल से आखिरी आधे घंटे के आसपास एक करेक्शन देखने मिला, इक्यावन के आसपास स्टॉक बंद हुआ और अट्ठारह उन्नीस रुपए के आसपास का लो है, तो ये भी लगभग दो गुने से ज्यादा होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, तीन गुना ऑलमोस्ट होता हुआ दिखाई दिया अगर आप देखेंगे इसको सही तरीके से। लेकिन इस स्टॉक की वैल्यूएशन अगर आप देखेंगे तो वैल्यूएशन इसकी हायर साइड पे जाते हुए दिख रही है। Twenty three rupees twenty three का पी है इसका, लगभग फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैप, दो रुपए के आसपास की ई पी एस चलती दिख रही है, वन पॉइंट सेवन सिक्स का प्राइस टू बुक चलता हुआ दिख रहा है। और अगर इसको हम यहाँ चार्ट्स पे देखें तो पिछले एक डेढ़ महीने में यानी अगस्त की शुरुआत से अगर आप देखेंगे पिछले महीने तीस रुपए से लेके स्टॉक ऑलमोस्ट छप्पन तक का हाई लगाता हुआ दिखाई दिया ना। कहीं ना कहीं सत्तर से अस्सी परसेंट तक का जो रिटर्न है आपको पिछले एक डेढ़ महीने में ये स्टॉक डिलीवर करता हुआ दिखाई दिया। वॉल्यूम भी जो थे वो रिकॉर्ड वॉल्यूम होते हुए दिखाई दे रहे हैं पिछले तीन चार दिनों में, तो जमकर यहाँ पे बाइंग होती हुई दिख रही है। तो कहीं ना कहीं एक थोड़ा कॉशन भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है कि अगर आप बहुत तेजी से घुस के ऊपरी भाव पे एंट्री करते हैं और थोड़ा भी करेक्शन आता है तो आपको फंसने के चांसेस हो जाते हैं। और जब एक एक दिन में दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस परसेंट की तेजी देखने को मिलती है तो फिर स्टॉप लॉस के जो लेवल होते हैं, सपोर्ट लेवल होते हैं, वो इतने ज़्यादा दूर हो जाते हैं कि आम रिटेल इन्वेस्टर उन स्टॉप लॉस लेवल को लगा नहीं पाता, जिसके कारण उसको नुकसान होता है। और अगर गलती से उसकी एंट्री ऊपरी भाव पे हो गई तब फिर उसके लिए निकलना भी मुश्किल हो जाता है। तो ये थोड़ा सा देखता कि आपको करना चाहिए इन्वेस्टमेंट। अगर आप यहाँ कर रहे हो निचले लेवल पे तो अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो बुक करने में भी यहाँ पे कोई राय नहीं हो सकती, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बुक कर सकते हैं अच्छा खासा प्रॉफिट अगर हो रहा है तो। तीसरे स्टॉक की बात करें तो इंडियन ओवरसीज बैंक, ये स्टॉक भी आपको एक अच्छा मोमेंटम दिखाता हुआ दिखाई दिया। छियालीस रुपए के आसपास बंद हुई, क्लोजिंग सत्रह अठारह परसेंट की तेजी के साथ स्टॉक कामकाज कर रहा था। दिन में स्टॉक ऑलमोस्ट बीस परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक था। आखिरी आधे घंटे में यहाँ पे भी आपको सर्किट खुलता हुआ दिखाई दिया और थोड़ा करेक्शन देखने मिला। सोलह रुपए अस्सी पैसे का लो और सैंतालीस रुपए का फिफ्टी टू वीक हाई यहाँ पे लगता हुआ दिखाई दिया कल इंट्राडे में। और यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं लगभग इकतीस करोड़ शेयरों का वॉल्यूम देखने को मिला। वैल्यूएशन अगर आप यहाँ देखेंगे तो वैल्यूएशन यहाँ पे भी बहुत हायर साइड पे आप देखने को मिल रहा है। थर्टी नाइन फोर्टी के आसपास का ई पी एस पी रेशियो है, जो कि ई पी एस एक रुपये सत्रह पैसे के आसपास का है और मार्केट कैप लगभग सत्तासी हजार सात सौ करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। साढ़े तीन की प्राइस टू बुक पे स्टॉक अब ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। और अगर आप चार्ट्स पे देख रहे हैं तो चार्ट पे भी एक अच्छा खासा मोमेंटम जो है पिछले एक डेढ़ महीनों में देखने मिला है। पच्चीस रुपए के आसपास था अगस्त के आसपास में, आप लेवल देख रहे हैं पच्चीस से स्टॉक बढ़ के ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स फोर्टी seven की रेंज में, यानी कहीं ना कहीं अस्सी नब्बे परसेंट का रिटर्न यहाँ पे डिलीवर हो चुका है। तो यहाँ पे भी एक बहुत ही शानदार वी शेप रिकवरी और एक अच्छी खासी तेजी बनती हुई कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल रही है। तो अब यहाँ पे भी आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है। और उसके बाद चौथा स्टॉक की अगर हम बात करें तो यूको बैंक का स्टॉक, ये भी कल पंद्रह परसेंट की बड़ी तेजी के साथ बंद होता हुआ दिखाई दिया। अड़तालीस रुपये पैंतालीस पैसे का कल यहाँ पे भी नया फिफ्टी टू वीक हाई लगता हुआ दिखाई दिया और लगभग इकतीस करोड़ शेयरों से ज्यादा का वॉल्यूम यहाँ पे भी कल के दिन देखने को मिला। आप अगर इसकी प्रीमियम देख रहे हैं, इसकी वैल्यूएशन देख रहे हैं तो ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन की पी ई पे चल रहा है, वन पॉइंट सिक्स टू की ई पी एस है और फिफ्टी फाइव थाउजेंड करोड़ से ऊपर का मार्केट कैप है। टू पॉइंट फाइव के आसपास का प्राइस टू बुक यहाँ देखने मिल रहा है। और अगर देख रहे हैं चार्ट्स पे इस स्टॉक को तो ये स्टॉक भी आपको पिछले एक डेढ़ महीने में अगर सात अगस्त के लेवल देख रहे हैं छब्बीस रुपए के आसपास था, छब्बीस सत्ताईस, वहां से बढ़ के सैंतालीस रुपए तक का लेवल। तो लगभग सारे ही बैंकों में जिस तरीके के रिटर्न देखने मिल रहे पीएसयू बैंकों के, वो पिछले एक डेढ़ दो महीनों में बहुत शानदार तरीके से बनते दिख रहे हैं। बहुत से लोग जो है पीएसयू बैंकों पे दाव लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं कि शायद यहाँ पे एक अच्छा खासा मोमेंटम आगे रिटर्न जनरेट हो सकता है। तो अब देखना होगा कि क्या ये रिटर्न जनरेट जो हो रहा है वो कंसिस्टेंट होगा या फिर यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आने की संभावना बनती हुई दिख रही है।
पांचवा स्टॉक अगर आप देखेंगे Punjab and Sind bank. Punjab and Sind bank का भी नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, बारह सौ बारह परसेंट की तेजी के साथ कल के दिन बंद होता हुआ दिखाई दिया। ये भी स्टॉक ने नया intraday fifty two week high fifty three point five five का लगाता हुआ दिखाई दिया। चौदह रुपए का इसका फिफ्टी टू वीक लो है, तो कहीं ना कहीं लोअर लेवल से तो ये स्टॉक ऑलमोस्ट चार गुना होता हुआ दिखाई दे रहा है, almost near to four times होता हुआ दिख रहा है। पांच करोड़ तिहत्तर लाख शेयरों के आसपास के वॉल्यूम कल के दिन यहाँ पे देखने को मिले। अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इसकी वैल्यूएशन किस तरीके की, तो वैल्यूएशन वन पॉइंट एट सिक्स की ई पी एस है, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन के पी ई पे स्टॉक चल रहा है, टू पॉइंट टू फाइव की प्राइस टू बुक है और ऑलमोस्ट चौंतीस हजार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। अगर आप यहाँ पे डिविडेंड यील्ड देख रहे हैं पॉइंट नाइन सिक्स की है। लेकिन बात करें चार्ट्स पे, तो चार्ट पे आपको देखने को मिलेगा कि इस स्टॉक ने दिसंबर के आसपास एक लेवल लगाया था चौवालीस का, उसके बाद एक करेक्शन फेज में गया था और उसके बाद यहाँ इस लेवल के ऊपर बयालीस तैंतालीस के ऊपर इसने ब्रेकआउट लिया कल परसों के सेशन में और आपको इसके ऊपर एक शानदार तेजी बनती हुई दिख रही है और वॉल्यूम जो है यहाँ पे बहुत ही शानदार होते दिख रहे थे। वॉल्यूम के सपोर्ट के साथ जो है ब्रेकआउट आपको देखने मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको रैली कंटिन्यू भी होती हुई दिख सकती है। सपोर्ट लेवल जो है वो बयालीस तैंतालीस के रेंज में आपको कहीं ना कहीं आता हुआ दिख सकता है। यहाँ पे भी आपको जो लेवल से तीस रुपए से लगभग तेजी चालू होती दिखाई दी अगस्त के, अगर आप बॉटम से देख रहे हैं तो तीस रुपए से बढ़ के स्टॉक पचास रुपए के आसपास होता हुआ दिख रहा है, यानी कि सिक्सटी परसेंट से ज्यादा का रिटर्न जो है आपको बेस लेवल से एक डेढ़ महीने के रेंज में मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अंत में बात करें तो stock Union Bank of India, ये स्टॉक भी लार्ज कैप में कहीं ना कहीं आने की कोशिश हो रहा है। अट्ठानवे निन्यानवे के लेवल पे क्लोज हुआ है, तीन परसेंट के आसपास की तेजी थी। कल के दिन यहाँ पे भी नया बावन वीक हाई और इंट्राडे हाई लगता हुआ दिखाई दिया सौ रुपये पैंसठ पैसे का। क्लोजिंग भले सौ के नीचे हुई है, फोर्टी टू रुपीज के आसपास का बावन वीक लो है। तेरह करोड़ शेयरों से ज्यादा के वॉल्यूम यहाँ पे कल के दिन देखने को मिले। यूनियन बैंक अगर हम बात करें इस कंपनी तो मजबूती के साथ कामकाज करता हुआ दिखाई दे रहा है। तेरह चौदह रुपए के आसपास की ई पी एस है सेवन पॉइंट वन नाइन। तो जितने भी बैंकों की भी हमने बात की उनमें सबसे रीजनेबल वैल्यूएशन अगर आप देख रहे हैं किसी बैंक की तो यूनियन बैंक की देखने को मिली सात के पी ई के आसपास स्टॉक कामकाज कर रहा है। प्राइस टू बुक भी अगर आप देख रहे हैं तो सबसे कम है, एक के आसपास का जितनी प्राइस टू बुक है उसी के आसपास स्टॉक अभी कामकाज करता हुआ दिख रहा है। सेवेंटी थ्री थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप चल रहा है, three point zero three percent की डिविडेंड यील्ड है। तो डिविडेंड यील्ड भी अगर आप देख रहे हैं तो अच्छी इस स्टॉक की बनती हुई दिखाई दे रही है। अब बात करें अगर इस चार्ट पे, तो चार्ट पे आपको एक ब्रेकआउट देखने को मिला है बानवे के लेवल पे, यानी कि आप अगर देख रहे हैं तो बानवे का लेवल, चौरानवे का लेवल जो वो लेवल है जिसके ऊपर यहाँ पे आपको स्टॉक पे ब्रेकआउट देखने मिला है। तो कहीं ना कहीं यहाँ एक सपोर्ट के रूप में काम कर सकता है चौरानवे पचानवे का लेवल। अगर इस लेवल तक कोई बॉटम आता है, गिरावट आती है तो एक अच्छा सपोर्ट हो सकता है। और साथ ही साथ दूसरा सपोर्ट अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ डबल बॉटम जैसा सपोर्ट पचासी छियासी की रेंज में मिलता हुआ दिखाई दे, जहाँ पे स्टॉक एक बार गिरने की कोशिश कर रहा था लेकिन वहीं से बाउंस लेके ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा पैटर्न यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दिया। डब्ल्यू पैटर्न अगर आप देख रहे हैं तो डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट भी जो है वो इस स्टॉक ने दिखाया है। तो एक अच्छे लेवल्स की तरफ बढ़ सकता है। इसका पुराना हाई भी जो था दिसंबर के आसपास जो लगा था वो भी चौरानवे पचानवे की रेंज पे ही था। तो कहीं ना कहीं एक लंबे समय पे ब्रेकआउट आपको देखने मिले, तो ये स्टॉक हो सकता है आपको तीन डिजिट में आगे चल के कामकाज करता हुआ दिखाई दे। वॉल्यूम पिछले तीन चार दिनों में जिस तरीके के होते हुए दिखाई दिए वो डेफिनेटली सपोर्ट करे कि स्ट्रॉन्ग बैंक जहाँ पे है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स जहाँ पे देखने को थोड़े मिलेंगे, वहाँ आपको बाइंग जो है वो अच्छी कंटिन्यू होती दिख सकती है। थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी मार्केट में लौट सकती है, अगर किसी कारण से कोई डिप आती है तो फिर करेक्शन भी उतना ही शार्प आपको देखने को मिल सकते हैं, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना चाहिए। जब तक रिटर्न बने तब तक उसको एंजॉय करें, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर लगाएं और प्रॉफिट टाइम टू टाइम होता जाए तो बुक करते रहे ताकि आपके प्रॉफिट प्रोटेक्ट रहे। उम्मीद करता हूँ वीडियो जो है पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल नहीं किया सब्सक्राइब तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you.